Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार पॉलिटिकल साइंस में जो जो टॉपिक दे रखे थे सिलेबस में, उन टॉपिकों के दोस्तों टॉप सौ सौ प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें आज मैं आपके लिए लोकसभा से संबंधित यानी कि पॉलिटिकल साइंस में जो लोकसभा का टॉपिक है उस लोकसभा से दोस्तों आज मैं आपके लिए टॉप सौ प्रश्न लेकर आया हूं। ये प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। सौ के सौ प्रश्न आपको देखने हैं, आपको ये पता लगाना है कि आपके कितने प्रश्न है वो गलत हुए हैं। ठीक है, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है। तो दोस्तों निम्नलिखित में से जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों लोकसभा। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, भारतीय संसद का निम्न अथवा लोकप्रिय सदन कहा जाता है किसको? लोकसभा को। यह आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए इसमें सेकंड नंबर प्रश्न है, भारत में लोकसभा किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो लोकसभा है वो किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो ये भारतीय जनता का दोस्तों प्रतिनिधित्व करता है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें तीन नंबर का प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के गठन के संबंध में प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों लोकसभा के संबंध में गठन का प्रावधान है ये कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो ये अनुच्छेद दोस्तों इक्यासी और अनुच्छेद तीन सौ इकतीस, इन दोनों के अंदर यह प्रावधान किया गया है लोकसभा के गठन का प्रावधान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें उपरोक्त दोनों, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें चार नंबर का प्रश्न है, मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? मूल संविधान में लोकसभा के सदस्य संख्या है वो कितनी निर्धारित की गई थी? तो वो की गई थी दोस्तों कितनी? तो 500 निर्धारित की गई थी दोस्तों। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 500। आगे देखिए इसमें, देखिए इसमें मैं आपको एक चीज और बता देता हूं। ठीक है, देखिए मूल संविधान में तो 500 की गई थी, फिर हुआ था दोस्तों इकतीसवां संविधान संशोधन, उसमें क्या किया कि दोस्तों सदस्य संख्या है वो 545 कर दी गई, प्लस दो है वो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और वर्तमान में संख्या कितनी है? तो 545 है वर्तमान में लोकसभा सदस्य संख्या कितनी है? 545 कुल। ठीक है, और अधिकतम कितनी हो सकती है लोकसभा सदस्य संख्या अब वर्तमान में? तो अधिकतम दोस्तों पाँच सौ बावन हो सकती है। ठीक है, तो ये आपको चार प्रश्न है, ये आपको इसमें याद रखने हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न का right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इकतीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या निर्धारित की गई है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, इकतीसवें संविधान संशोधन में जो निर्वाचित सदस्य संख्या है वो दोस्तों 545 निर्धारित की गई थी, प्लस में दो ये मनोनीत हैं। ठीक है, तो टोटल कितने हो गए? पाँच सौ सैंतालीस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो ये दोस्तों पाँच सौ बावन हो सकती है सदस्य संख्या। कितनी हो सकती है? पाँच सौ बावन। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पाँच सौ बावन। आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है? तो देखिए वर्तमान में जो सदस्य संख्या है वो 530 प्लस 13 प्लस 2 यानी कि 545 है, यानी कि यहाँ पे 530 सदस्य हैं वो जनता द्वारा सीधे निर्वाचित किए जाते हैं। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में अपने कितने प्रतिनिधियों को निर्वाचित कर भेजती है? समझ में आ गया? मैंने अभी आपको बताया था 530 प्लस 13 प्लस 2, ठीक है। तो वर्तमान में संघ शासित क्षेत्रों की जनता लोकसभा में कितने प्रतिनिधियों को निर्वाचित करके भेजती है? तो दोस्तों तेरह, ठीक है, तेरह सदस्यों को निर्वाचित करके भेजती है। अधिकतम कितने भेज सकते हैं? तो दोस्तों अधिकतम बीस, बीस भेज सकते हैं, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। जो पाँच सौ बावन अधिकतम संख्या मैंने आपको बताई थी लोकसभा सदस्य की, जिसमें 530 तो राज्य से हो गए और 20 है वो संघ शासित क्षेत्रों से हो गए और दो लोकसभा द्वारा मनोनीत, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत, तो टोटल कितने हो गए? पाँच सौ बावन, ठीक है। और अभी जो वर्तमान में तेरह प्रतिनिधि भेजे जाते हैं संघ शासित क्षेत्रों से, ये अधिकतम बीस भेज सकते हैं, तब पाँच सौ बावन हो जाएगी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन तेरह। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति ओंगल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में मनोनीत करता है? तो दोस्तों कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दो सदस्यों को मनोनीत करता है ओंगल भारतीय, तो इसमें एक ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? तो दोस्तों कितनी है? तो वो है 545। कितनी है? 545। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 545। आगे देखिए इसमें 11 नंबर का प्रश्न है, राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में ओंगल भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को किस अनुच्छेद के तहत मनोनीत करता है? राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में ओंगल भारतीय समुदाय के दो सदस्यों को किस अनुच्छेद के तरह तहत मनोनीत करता है? तो दोस्तों कौन से अनुच्छेद के तहत? तो वो है अनुच्छेद 331। अनुच्छेद 331। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 331। आगे देखिए इसमें लोकसभा में ओंगल भारतीय समुदाय में दो सदस्यों को मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? तो ये तो दोस्तों मनोनीत करने की शक्ति तो सिर्फ एक के पास में ही है, वो है भारत के राष्ट्रपति के पास में। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो दोस्तों किस आधार पर? तो जनसंख्या के आधार पर सीटें आवंटित होती है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जनसंख्या के आधार पर। आगे देखिए, वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है। वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है। उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर दोस्तों ये आधारित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस सन में किया गया था? यानी कि लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस सन में किया गया था? तो दोस्तों कौन सी सन में किया गया था? तो उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर। आगे देखिए, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन से वर्ष तक यथावत रहेगा? तो 2026 तक ये यथावत रहेगा, बाद में इसको बटा गड़ा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर।
नेक्स्ट सत्रह नंबर प्रश्न है, लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार के होते हैं? लोकसभा के सभी निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस प्रकार के होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें किस प्रकार के, तो एकल सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र, एकल सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए 18 नंबर प्रश्न है, लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 7.5 लाख जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती है। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के प्रतिनिधियों के लिए लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? तो लोकसभा में कितने सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 131 निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें 20 नंबर का प्रश्न, लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुआ? तो ये तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव है वो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें 21 नंबर प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो वो है दोस्तों लक्षद्वीप। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लक्षद्वीप। आगे देखिए, निम्न में से निम्न सॉरी निम्नलिखित में से मतदाता संख्या की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? निम्नलिखित में से मतदाता संख्या की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो वो है दोस्तों कौन सा? तो वो है दोस्तों मलकागिरी। कौन सा है? मलकागिरी। तो इसका राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, मलकागिरी। ठीक है, याद रखना आपको ये नाम इंपॉर्टेंट है ये। आगे देखिए, कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? तो कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सातवां और इकतीसवां, सातवां और इकतीसवां संविधान संशोधन। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है, ये दोनों हैं, ये लोकसभा के सदस्य संख्या बढ़ाने की दोस्तों इसमें बात कही गई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए दोस्तों, इसमें 24 नंबर प्रश्न, लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों से प्रतिनिधि चुने जाते हैं। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों से प्रतिनिधि चुने जाते हैं, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने जाते हैं, प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। 25 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रपति लोकसभा के दो सदस्यों को निम्न का प्रतिनिधित्व देने के लिए नामित कर सकता है, तो वो है दोस्तों एंग्लो इंडियन। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा में निम्नलिखित में से किसके लिए स्थान आरक्षित है? तो लोकसभा में निम्नलिखित में से किसके लिए आरक्षित स्थान है? तो वो है दोस्तों देखिए अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए, ओंगल भारतीय वर्ग के लिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से सभी। आगे देखिए, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु होनी चाहिए, तो दोस्तों कितनी होनी चाहिए? तो वो है 25 वर्ष। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, 25 वर्ष। आगे देखिए, इसमें 28 नंबर प्रश्न है, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें उत्तर प्रदेश। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। ठीक है, आगे देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पे देखिए राज्य और लोकसभा में स्थान दे रखा है। ठीक है, तो अपने को बताना है कि दोस्तों इसमें गलत है वो कौन सा है। ठीक है, देखिए यहाँ पे आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में दोस्तों लोकसभा सदस्य सीटें हैं वो कितनी हैं? तो आप सभी को पता है दोस्तों, यहाँ पे देखिए 25 कितनी है, 25 आंध्र प्रदेश में। ठीक है, और असम के अंदर कितनी है? तो दोस्तों ये तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, असम के अंदर है वो कितनी है बताइए। यहाँ पे जो 13 संख्या है ये गलत दे रखा है। ठीक है, असम में दोस्तों कितनी है, चौदह दे रख, चौदह है, लेकिन यहाँ पे कितनी दे रखी है, तेरह। तो इसमें ये सही सुमेलित नहीं है। पंजाब के अंदर दोस्तों कितनी, तेरह है, और पश्चिम बंगाल के अंदर दोस्तों कितनी है, बयालीस। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन, क्योंकि ये इसमें सही नहीं दे रखा, तेरह के स्थान पे चौदह आना चाहिए था। आगे देखिए, किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? यानी कि किस राज्य का लोकसभा एवं राज्यसभा में प्रतिनिधित्व में राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो सीधा सा है भाई, उत्तर प्रदेश ही होगा इसका राइट आंसर। तो ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर लो हो जाएगा। देखिए लोकसभा में तो 80 सीटें हैं और राज्यसभा के अंदर दोस्तों इकतीस सीटें हैं, विधानसभा के अंदर दोस्तों 404 है। ठीक है, आगे देखिए इसमें इकतीस नंबर, झारखंड क्षेत्र से लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? झारखंड क्षेत्र से, तो यहाँ पे देखिए झारखंड क्षेत्र से 14 सदस्य हैं। ठीक है, यानी कि झारखंड क्षेत्र से दोस्तों कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो 14 सदस्य चुने जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से राज्यों के किस युग्म को लोकसभा में समान सीटें प्राप्त है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आंध्र प्रदेश और राजस्थान, आंध्र प्रदेश और राजस्थान, इन दोनों को दोस्तों इसमें बराबर सीटें हैं वो प्रदान की गई है, दस दस। ठीक है, याद रखना इसमें। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है डी नंबर का ऑप्शन, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए इसमें, सॉरी पच्चीस पच्चीस, यहाँ पे दस दस, तो यहाँ पे देखिए पच्चीस पच्चीस लोकसभा की बात हो रही है, राज्यसभा की नहीं हो रही यहाँ पे। ठीक है, तो लोकसभा में आंध्र प्रदेश और राजस्थान की कितनी कितनी सीटें हैं? तो पच्चीस पच्चीस सीटें हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, लोकसभा के अतिरिक्त लोकसभा, सॉरी दोबारा देखिए, उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त लोकसभा में किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो किन दो राज्यों का प्रतिनिधित्व है वो सबसे अधिक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल का, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल का। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वर्तमान में किस राज्य का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? वर्तमान में किस राज्य का लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या के हिसाब से दूसरा स्थान है? तो ये है दोस्तों किसका? तो ये महाराष्ट्र का है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, महाराष्ट्र का। आगे देखिए इसमें पैंतीस नंबर प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य का है? उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य का है? तो ये है दोस्तों किस राज्य का? तो ये महाराष्ट्र का। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, महाराष्ट्र का। आगे देखिए, बिहार में लोकसभा की सीटों की कुल संख्या कितनी है? बिहार में लोकसभा की सीटों की कुल संख्या है वो कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चालीस। कितनी है? चालीस। लोकसभा में सदस्य संख्या कितनी है? चालीस बिहार में। ठीक है, राज्यसभा में सोलह।
तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ राज्य में लोकसभा के कितने निर्वाचन क्षेत्र हैं? छत्तीसगढ़ राज्य में लोकसभा के कितने निर्वाचन क्षेत्र हैं? तो वो है दोस्तों ग्यारह। ठीक है, कितने हैं? ग्यारह। यानी कि छत्तीसगढ़ में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो वो है ग्यारह, याद रखना। तो इसका राइट आंसर इसमें A number option, sorry B number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित चार राज्यों में से किस राज्य से लोकसभा में सबसे कम सदस्य हैं? तो सबसे कम सदस्य लोकसभा में दोस्तों कौन कौन से में है? मिजोरम में है, नागालैंड में है, लक्षद्वीप में है, दमन एवं दीव में है, पुदुचेरी में है, सिक्किम में है। ठीक है, जिसमें एक एक सदस्य हैं वो बताए मैंने यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो है हरियाणा। ठीक है, हरियाणा के अंदर दोस्तों 26 सीटें हैं लोकसभा की और बाकी इन सभी के अंदर दोस्तों ज़्यादा सीटें हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यानी कि इन चार राज्यों में सबसे कम सीटें हैं वो दोस्तों हरियाणा की है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें उनचालीस नंबर प्रश्न है, जहां तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे तथा तीसरे पर है? यानी कि कौन से राज्य दूसरे तथा तीसरे पर हैं लोकसभा के अंदर? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र और इसमें आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए चालीस नंबर प्रश्न है, लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं? यहाँ पे देखिए लोकसभा में किस संघ शासित क्षेत्र के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दिल्ली के। तो ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, दिल्ली के सात सदस्य आते हैं लोकसभा में। ठीक है, याद रखना आपको। आगे देखिए इसमें इकतालीस नंबर प्रश्न है, संघ शासित क्षेत्र दिल्ली कितने प्रतिनिधि निर्वाचित कर लोकसभा में भेजता है? तो दोस्तों सात सदस्य निर्वाचित करके भेजता है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व के आधार पर राज्यों का सही क्रम है।
लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व के आधार पर राज्यों का सही क्रम कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें देखिए उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल है वो कितने वर्ष का होता है? तो ये होता है दोस्तों पाँच वर्ष का। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? आपातकाल के दौरान संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? तो कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? तो दोस्तों एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एक वर्ष के लिए। आगे देखिए, किसी भी दशा में आपातकाल की उद्घोषणा प्रवृत्त न रहने के बाद उपयुक्त अवधि कितने समय से आगे बढ़ाई नहीं जा सकती है? तो यहाँ पे देखिए, किसी भी दशा में आपातकाल की उद्घोषणा प्रवृत्त न रहने के बाद उपयुक्त अवधि कितने समय से आगे बढ़ाई नहीं जा सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें छः माह तक। ठीक है, तो इसके, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लोकसभा में कोरम यानी कि गणपूर्ति पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? तो कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? तो वो ही एक यानी कि कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग। तो इसमें दोस्तों डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? तो कौन सी अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? जब राष्ट्रीय आपात लागू हो। जब राष्ट्रीय आपात लागू हो उस समय लोकसभा का कार्यकाल है वो पाँच वर्ष से अधिक बढ़ाया जा सकता है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अड़तालीस नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने दिनों तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त हो जाती है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने दिनों तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त हो जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दो माह तक। ठीक है, दो माह तक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दो माह तक। आगे देखिए 49 नंबर प्रश्न है, संसद सदस्यों को प्रतिमाह वेतन के रूप में कितना रुपया प्राप्त होता है? संसद सदस्यों को प्रतिमाह वेतन के रूप में कितना रुपया प्राप्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कितना रुपया, तो वो है देखिए पैंतालीस हजार रुपये प्राप्त होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर पैंतालीस हजार रुपये। आगे देखिए, संसद के सत्र में, ठीक है, अब बढ़ा दिया होगा दोस्तों तो आप कमेंट करके बताना कि आ, वेतन है वो बढ़ाया है तो वो कितना कर दिया है। ठीक है, देखिए, संसद के सत्र में उपस्थित रहने और संसदीय समितियों की बैठक में भाग लेने के लिए सांसद को कितना दैनिक भत्ता मिलता है? तो दोस्तों कितना दैनिक भत्ता मिलता है? तो ये मिलता है दोस्तों कितना? एक हज़ार। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एक हज़ार। आगे देखिए, सांसद को सुचारू रूप से अपना कार्यकाल चलाने के लिए प्रत्येक महीने कितना कार्यालय भत्ता मिलता है? सांसद को सुचारू रूप से अपना कार्यकाल चलाने के लिए प्रत्येक महीने कितना कार्यालय भत्ता मिलता है? तो कार्यालय भत्ता कितना मिलता है? तो ये मिलता है दोस्तों तेईस हजार रुपये कार्यालय भत्ता मिलता है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं? तो ये देगा दोस्तों लोकसभा को, लोकसभा अध्यक्ष को। ठीक है, लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देंगे? लोकसभा अध्यक्ष को। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? यानी कि किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर। उन्नीस सौ छिहत्तर से पूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था की गई। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा के बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? लोकसभा की यानी कि बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच में कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो दोस्तों ये अंतराल है ये छः माह से अधिक का नहीं होना चाहिए। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पचपन नंबर प्रश्न है, लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए बुलाए जाते हैं? तो दोस्तों वो है वर्ष में दो बार सत्र बुलाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, कम से कम दो बार। ठीक है, आगे देखिए, राष्ट्रपति लोकसभा का कार्यकाल पूरा करने के पूर्व भंग कर सकता है। राष्ट्रपति लोकसभा को कार्यकाल पूरा करने से पूर्व भंग कर सकता है, तो किसकी सलाह पर? तो दोस्तों प्रधानमंत्री की सलाह पर भंग कर सकता है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सत्तावन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता है। लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें अट्ठावन नंबर प्रश्न है, लोकसभा सदस्य बनने के लिए योग्यता नहीं है। लोकसभा सदस्य बनने के लिए योग्यता नहीं है, तो कौन सी नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है देखिए उम्र 30 वर्ष कम से कम न हो। तो यहाँ पे दोस्तों ये गलत दे रखा है, 30 वर्ष तो राज्यसभा के लिए है, 25 वर्ष है लोकसभा के लिए, यहाँ पे ये गलत दे रखा है, तो अपना राइट आंसर इसमें बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा सदस्यों के निर्-, निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों पर कौन निर्णय करता है? निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों पर कौन निर्णय करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है लोकसभा अध्यक्ष। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? तो किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों इसमें लोकसभा अध्यक्ष को, लोकसभा अध्यक्ष को अभिरक्षक कहा जाता है। तो इसका right answer D number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो ये दोस्तों लोकसभा के सदस्य मिलकर चुनते हैं लोकसभा अध्यक्ष को। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर को कौन नियुक्त करता है? अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर को कौन नियुक्त करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन, तो ये राष्ट्रपति नियुक्त करता है। ठीक है, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? तो लोकसभा की बैठक है वो कौन किस प्रकार समाप्त की जाती है? तो ये की जाती है किस किसके द्वारा? तो देखिए विघटन द्वारा, सत्रावसान द्वारा, स्थगन द्वारा, यानी कि इन तीनों के द्वारा दोस्तों लोकसभा की बैठक है वो समाप्त की जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी द्वारा। चौसठ नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो लोकसभा का विघटन है वो कौन कर सकता है? तो वो राष्ट्रपति कर सकता है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, राष्ट्रपति। आगे देखिए, सामान्यतः पाँच वर्ष की समाप्ति से पहले लोकसभा को निम्नलिखित में से किसके द्वारा विघटित किया जाता है, किया जा सकता है? सामान्यतः पाँच वर्ष की समाप्ति से पहले लोकसभा को निम्नलिखित में से किसके द्वारा विघटित किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसके द्वारा विघटित किया जा सकता है? तो प्रधानमंत्री की संस्तुति से राष्ट्रपति द्वारा यह विघटित किया जा सकता है। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा की सामान्यतः सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है। तो लोकसभा की सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है तो दोस्तों संसद द्वारा पारित अधिनियम से, संसद द्वारा पारित अधिनियम से ये बढ़ाई जा सकती है। तो ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राज्यसभा और लोकसभा की समान शक्तियां किस क्षेत्र में हैं? राज्यसभा और लोकसभा की समान शक्तियां किस क्षेत्र में हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें संविधान संशोधन करने के विषय में। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा का नेता कौन होता है? तो देखिए लोकसभा का नेता है वो कौन होता है? तो ये होता है दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष। क्या सही है? नहीं, लोकसभा का नेता होता है प्रधानमंत्री। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें 69 नंबर प्रश्न, लोकसभा चुनाव में कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त न हो सके। लोकसभा चुनाव में कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त न हो सके, तो दोस्तों क्या प्राप्त न हो सके? तो वो है एक बट्टा छः से कम मत प्राप्त हो। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सत्तर नंबर प्रश्न, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है, कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें केवल लोकसभा में वित्तीय बिल है वो प्रस्तावित हो सकता है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न श्रेणियों में से किसके विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रारंभ किए जा सकते हैं? निम्न श्रेणियों में से किसके विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रारंभ किए जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें वित्त विधेयक के, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वित्त विधेयक। आगे देखिए, किसी विशेष दिन लोकसभा में अधिकतम कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? तो कितने तारांकित प्रश्न हैं वो दोस्तों पूछे जा सकते हैं, ये अपने को इसमें बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें 20 तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना 20 तारांकित प्रश्न। नेक्स्ट है, भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें लद्दाख जम्मू कश्मीर। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लद्दाख जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट है, लोकसभा व राज्यसभा की शक्तियां समान है, तो किसके क्षेत्र में समान है? तो दोस्तों देखिए, राष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग के संबंध में दोस्तों लोकसभा व राज्यसभा की शक्तियां समान है। तो इसका राइट आंसर उपरोक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? तो अविश्वास प्रस्ताव है ये दोस्तों लोकसभा में लाया जाता है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों का आरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? संविधान में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अनुच्छेद 330 में। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अनुच्छेद 330 में। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधित्व निर्वाचित करता है?
तो लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित करता है तो वो कौन सा राज्य करता है? तो ये करता है दोस्तों इसमें Madhya Pradesh, B sorry C number का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नांकित राज्यों में से किसमें अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में स्थान आरक्षित नहीं है? तो दोस्तों कौन से राज्यों में अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में स्थान आरक्षित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें केरल तथा तमिलनाडु, कर्नाटक तथा केरल, तमिलनाडु तथा कर्नाटक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी में डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 79 नंबर प्रश्न है, किस राज्य में लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण नहीं है? किस राज्य में लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दो, देखिए अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, गोवा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी के लिए आरक्षण नहीं है। तो इसका राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, देश का वह संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमाएँ नौ संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों को स्पर्श करती है? तो वो कौन सी है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है नागौर, राजस्थान। ठीक है, यानी कि जिसकी सीमाएँ नौ संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों से स्पर्श करती है तो वो है दोस्तों इसमें नागौर, राजस्थान। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे कम थी? तो सबसे कम है वो दोस्तों कौन सी लोकसभा में थी? तो ये थी दोस्तों छठी लोकसभा में सबसे कम महिला सदस्य संख्या थी। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस लोकसभा में निर्वाचित महिला सांसदों की संख्या सबसे अधिक थी? तो सबसे अधिक थी वो कौन सी लोकसभा में थी? तो वो है दोस्तों सोलहवीं लोकसभा में। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या है। यानी कि लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या है तो वो कितनी है? तो वो है दोस्तों इसमें कितनी? पचास। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा का कोई सदस्य सदन का सदस्य बने रहने से निर्हित नहीं हो जाता यदि वह सदस्य यदि वह सदस्य जिस राजनीतिक दल से सदन में निर्वाचित हुआ था उसके उससे निष्कासित कर दिया गया हो। ठीक है, तो इसका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पिचासी नंबर प्रश्न है, प्रथम लोकसभा की बैठक कब हुई थी? तो प्रथम लोकसभा की बैठक हुई थी दोस्तों कब?
तो ये हुई थी तेरह मई उन्नीस सौ बावन को, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मंत्री परिषद किसके प्रसाद पर्यंत कार्य करती है? मंत्री परिषद किसके प्रसाद पर्यंत कार्य करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसके, तो वो है लोकसभा के। तो इसमें सी बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा किस प्रकार मंत्री परिषद के उत्तरदायित्व को व्यवहारिक रूप प्रदान करती है? लोकसभा किस प्रकार मंत्रिपरिषद के उत्तरदायित्व को व्यवहारिक रूप प्रदान करती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों देखिए मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित कर, ठीक है। दूसरा है मंत्रिपरिषद के किसी सदस्य द्वारा प्रस्तुत किसी प्रस्ताव या विधेयक को अस्वीकार कर। तीसरा है मंत्रिपरिषद के किसी मंत्री द्वारा पेश की गई धन की मांग को अस्वीकार कर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा के सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस वर्ग के लिए नहीं है? लोकसभा के सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्र निम्न में से किस वर्ग के लिए नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पिछड़ा वर्ग। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है 89 नंबर प्रश्न है, भारत के संविधान में निर्धारित किए गए अनुसार लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है। तो लोकसभा में सदस्यों की संख्या अधिकतम हो सकती है कितनी? तो पाँच सौ बावन। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पाँच सौ बावन। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार निर्वाचन क्षेत्र है? निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार निर्वाचन क्षेत्र है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें लद्दाख। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इक्यानवे नंबर प्रश्न है, लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो दोस्तों जनसंख्या के आधार पर सीटें आवंटित होती है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति की अनुशंसा पर लोकसभा को भंग कर सकते हैं। तो दोस्तों वो है भारत के राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पर लोकसभा को भंग कर सकते हैं। तो मंत्रिपरिषद इसका right answer D number option. Next है, संसद का चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों वो है 25 वर्ष होनी चाहिए न्यूनतम आयु। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को भेजा गया विधेयक का पारित होना होता है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को भेजा गया विधेयक का पारित होना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उपस्थित सदस्यों के साधारण बहुमत से। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शून्यकाल क्या है? तो यहाँ पे देखिए शून्यकाल है वो क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर होता है। ठीक है, आगे देखिए लोकसभा का सत्र एक वर्ष में न्यूनतम कितनी बार बुलाया जाता है? तो एक वर्ष में न्यूनतम बार दो बार बुलाया जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एक बल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, यानी सॉरी एक दल, एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, उसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? तो कितने सदस्य लोकसभा में होने चाहिए? तो वो है दोस्तों पचपन। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो दोस्तों कितनी है? तो वो है पाँच सौ तियालीस। ठीक है, पाँच सौ तियालीस और दो है वो राष्ट्रपति मनोनीत करता है, टोटल पाँच सौ पैंतालीस हो गए। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संसद में शामिल हैं। तो दोस्तों भारतीय संसद में कौन-कौन शामिल हैं? तो देखिए लोकसभा, राज्यसभा और दोस्तों साथ ही में राष्ट्रपति भी है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन कर लेना, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार धन संबंधी विधेयक सर्वप्रथम, भारतीय संविधान के अनुसार धन संबंधी विधेयक सर्वप्रथम लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको लोकसभा से संबंधित टॉप सौ प्रश्न हैं वो कंप्लीट करवा दिए हैं।
तो दोस्तों प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।